हाँ जी, कैसे हैं आप? काफी दिन बाद मिलना हुआ आपसे क्योंकि ट्रैवल कर रहा था कुछ काम के लिए to interview Jasprit Bumrah in Bangalore. फिर एशिया कप के चलते अपने क्रिकेट शोज कर रहा था ग्लांस पर और अपने दूसरे क्रिकेट चैनल पर, और फिर घर पे कारपेंटर काम चल रहा है काफी दिन से, तो पिछले हफ्ते भर यहाँ शोर शराबा चल रहा था। But I am back to bring you another video. तो दोस्तों, मैंने सोचा आज थोड़ा आपको 80s और 90s के फैशन के बारे में बताऊं। नहीं नहीं, बॉलीवुड या मॉडलिंग की दुनिया से नहीं, अपने वार्डरोब से जो मैं 80s और 90s में पहनता था, क्योंकि बहुत कमेंट्स आते हैं इधर कि मैं और भी किस्से सुनाता रहूं बचपन के दिनों से, उस जमाने के। और क्योंकि मेरे रिसेंट 90s की येलो पैंट सूट वीडियो पर इतने कमेंट्स आए उस स्टाइल को और फिर उस जमाने के कपड़ों पर, तो मैंने सोचा ऐसा दोबारा दोहराया जाए। क्यों? तो आइए एक नजर डालते हैं कुछ आइकॉनिक 80s और 90s fashion आइटम्स पे जिन्हें मैंने पहने, कभी मजबूरन तो कभी कूल देखने के लिए। दोस्तों, आप 80 और 90 के दशक के नहीं हैं अगर आपके पास स्टोन वॉश जीन्स नहीं थे। और मैं यहां कोई डिजाइनर ब्रांड की बात नहीं कर रहा हूं, नहीं, ऐसे जीन्स गली का टेलर बड़े आराम से बनाता था और छोटे से मार्केट में भी इनके वैरायटी मिलते थे। मेरे पास दो जोड़ी थे, एक 80 के दशक में और एक 90s में, जो मैं बार-बार पहनता था। इतना ही नहीं, मेरे पास मैचिंग स्टोन वॉश जीन की जैकेट भी थी। देखिए ये तस्वीरें जो दिल्ली के लोधी गार्डन के अंदर खींची गई थी साल 88 में, और फिर अर्ली 90s में जब W W E superstar Macho Man Randy Savage Mumbai आए थे। ऐसे कमीज 90 के दशक में बहुत दिखे, कुछ भी रैंडम गोल चक्कर, ट्रायंगल, स्क्वायर शेप पैटर्न की कॉम्बिनेशन, रंग बिरंगे, बड़ा कॉलर, बड़े बटन, बड़ी जेब एक तरफ। और जब तक आपने इन शर्ट्स को हाई वेस्ट पैंट के अंदर टक नहीं किए और बड़ा सा बेल्ट नहीं लगाया तो बॉस आप 90s में कुछ नहीं थे। अच्छा, बेल्ट का जिक्र किया तो बॉस 80s और 90s में आपको अपनी कमीज पैंट या जीन्स के अंदर डालनी पड़ती थी, नहीं तो घर से बाहर जाना मना था। हाँ, कभी-कभार बेल्ट डालना भूल गए जब कहीं शादी या फंक्शन पे गए, मगर शर्ट को तो टक इन करना था अगर कहीं पेरेंट्स के साथ घूमने गए। कई बार तो टी शर्ट को भी टक इन करना पड़ता था। आहा हा हा, हर 90s लड़के की पसंद हाई टॉप्स, एक ऐसा फैशन स्टेटमेंट जिसके बेसिस पे स्कूल के प्लेग्राउंड पे आपकी पॉपुलैरिटी नापी जाती थी। जितना मोटा सोल, जितनी बड़ी जूते की जीभ, उतना ही अच्छा। जीन्स हो या पैंट, ट्रैक सूट या पिजामा, सबके नीचे भैया सिर्फ हाई टॉप्स ही लगाना।
क्या आपको स्वेटर का डेफिनेशन मालूम है? वो चीज जो आपको पहननी पड़ती है जब आपकी मदर को ठंड लगे, समझे नहीं? याद करिए कितनी बार आपकी मदर ने कहा होगा आपके बाहर जाने से पहले, चाहे अगस्त का महीना ही क्यों ना हो, अरे अरे सुनो, स्वेटर जरूर पहन के जाना, हाँ नहीं तो ठंड लगेगी, है ना? याद आया दोस्तों, 80s और 90s में स्वेटर बहुत पहने मैंने, और उस समय सारे स्वेटर दो साइज बड़े होते थे, पता नहीं क्यों। शायद क्योंकि ऋषि कपूर ने रंग बिरंगे स्वेटर का क्रेज शुरू किया था 80s में, तो हम बच्चों को भी डालने पड़े। चलो अब मसूरी के ठंड में समझ सकता हूं स्वेटर डालना, मगर मुंबई में बस। पता नहीं क्यों जब से होश संभाला मैंने, मैंने अपने आप को एक रेड चेकर्ड शर्ट में देखा। बचपन से लेकर टीनेज ईयर्स तक एक ऐसी शर्ट मेरे ड्रॉअर में हमेशा थी, और वो भी प्लैड मटेरियल से बनी। शायद क्योंकि 70s, 80s और 90s के हॉलीवुड फिल्मों में इतनी बार दिखी कि इस किस्म की शर्ट यहां इंडिया के अंदर भी काफी चली। अभी भी एक है मेरे पास, तो शायद ये फैशन स्टेटमेंट कभी आउट ऑफ फैशन नहीं गया। क्या कहते हो? बाटा के एक पैर तो था स्पोर्ट्स क्लास के लिए, खासकर बहुत डाले ऐसे जूते स्पोर्ट्स डे पर, मगर ये शूज कभी आप जीन्स के साथ नहीं पहन सकते थे, सिर्फ स्पोर्ट्स खेलने के समय, है ना? तो दोस्तों उम्मीद है आपको अच्छी लगी ये वीडियो, जिसमें मैंने आपके साथ अपने 80s और 90s के कुछ फैशन मोमेंट शेयर किए। अगर आप भी 80 और 90 के दशक के हैं तो खुद बता दीजिए अपने कुछ फैशन स्टेटमेंट्स या फिर कुछ यादें उन दिनों के। और मैं मिलता हूं आपसे जल्दी एक नए वीडियो को लेकर। Good bye for now and stay stylish in whatever way you like. See you soon.